हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। सभी दोस्तों का एक न्यू वीडियो में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस यूट्यूब परिवार पर हम प्रतिदिन भारत की जो जातियां हैं उनकी उत्पत्ति, उनके वंशज और इतिहास के बारे में, उन जाति विशेषों के बारे में क्या लिखा हुआ है, इन सभी मुद्दों पर प्रतिदिन आपके साथ डिस्कस करते हैं। दोस्तों, आपने ग्रामीण क्षेत्र के अंदर या शहरी क्षेत्र के अंदर कुछ व्यक्ति, पुरुष या महिलाओं को गल में गले में ढोल लिए हुए इधर उधर घूमते हुए जरूर देखा होगा। दोस्तों, ये जाति जो है वो अपना भरण पोषण करने के लिए गांव-गांव, ढाणी-ढाणी, एक जगह से दूसरी जगह अपने बाल बच्चों का भरण पोषण करने के लिए गले में ढोल डालकर इधर उधर भ्रमण करती रहती है, ताकि जनता से जो भी इनको मिलता है जिससे वे अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। आज उसी जाति विशेष के बारे में इस वीडियो में हम आपके सामने कुछ मुद्दे डिस्कस करेंगे दोस्तों। और आज का जो वीडियो रहेगा वो रहेगा ढोली जाति पर। दोस्तों, ढोली क्या थे, मूल रूप से कहाँ से आई ये, और ढोली समाज की कल्चर विशेष क्या है और ढोली समाज का इतिहास में क्या योगदान रहा है, इन मुद्दों पर आज इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। आप सभी दोस्तों का इस यूट्यूब परिवार को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। लगातार आप इस परिवार को तन मन से पूरा सहयोग दे रहे हैं, जिससे हमें किसी भी जाति के बारे में वीडियो बनाने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती, किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि कंटेंट ढूंढने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन आपका प्यार मोहब्बत देखकर और वो मेहनत भी, उसमें भी हमें किसी प्रकार की कोई थकान महसूस नहीं होती। तो आप सभी का मोहब्बत प्यार इसी प्रकार इस यूट्यूब परिवार के साथ आप बनाए रखें। शुरू करते हैं दोस्तों ढोली समाज के बारे में आज के वीडियो को। ढोली लोगों का नाम ढोल शब्द से आया है, जिसका अर्थ है एक प्रकार का ढोल। ये आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि भारत में ढोली बजाने वाले और संगीतकार रहे हैं। वे प्राचीन काल और अन्य उत्सवों के दौरान ढोल बजाते हैं। ढोली शक्तिशाली राजपूत राजवंश से आने का दावा करते हैं, लेकिन ये जो इनका दावा है, क्योंकि वह वर्तमान में एक अनुसूचित जाति के अंदर है। सार्वजनिक और विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए बोल्ट पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यहाँ आप देखेंगे दोस्तों आगे वाले, ये ढोली समाज का महिलाओं का एक युगल इमेज आपके सामने है। इस प्रकार ये महिलाएं जो है वो ढोली समाज को रिप्रेजेंटेटिव कर रही है और इन सभी के पास अपने अपने ढोल हैं और ये अपने उत्सव के अंदर भाग ले रहे हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, कई हिंदू समुदाय की तरह ढोली खुद को हिंदू सामाजिक रैंकिंग क्रम में अन्य लोगों की तुलना में बेहतर मानते हैं। ज़्यादातर ढोली अब किसान हैं, पेशेवर संगीतकार नहीं है। इनके बच्चे आमतौर पर पंद्रह साल की उम्र तक पासपोर्ट में काम करना शुरू कर देते हैं, इसलिए शिक्षा सीमित है। हालांकि वे अभी भी अपने बेटे और कभी-कभी अपनी बेटियों को से स्कूल छोड़ने जाते हैं और जब वे छोटे होते हैं। मतलब दोस्तों, कहने का मतलब सीधा सा है, पंद्रह साल तक ये अगर स्कूल में ढाल ढल जाते हैं तो पंद्रह साल तक ही जाते हैं। उसके बाद ये सभी ढोली समाज के जो बच्चे हैं वो पासपोर्ट में काम करना शुरू कर देते हैं। हिंदू हिंदी में रेडियो रिकॉर्ड और टीवी ये देखते हैं। अड़तीस परसेंट ढोली जो है निरक्षर है। सौभाग्य से कई ईसाई संसाधन हिंदी में उपलब्ध है। ढोली शाकाहारी नहीं है, बल्कि हिंदू होने के नाते वे गोमांस नहीं खाते। इनका मुख्य भोजन जो गेहूं, मक्का और सब्जियां होता है ये, लेकिन पूर्ण रूप से ये शाकाहारी नहीं होते हैं। ये आप देख सकते हैं ढोली समाज का दूसरा युगल फोटो है, जिसमें पुरुष महिला दोनों एक साथ युगल के अंदर अपनी जो रिप्रेजेंटेटिव है वो कर रही है। दोस्तों कितना सुंदर झलक वाला ये फोटो है, राजस्थानी कल्चर का ढोली समाज का ये फोटो है। दोस्तों ढोली समाज अपने ग्रुप में शादी करते हैं, लेकिन अपने कुल में नहीं। एक व्यक्ति से विवाह के सामान्य नियम है, लेकिन बहुविवाह की आवश्यकता है। नवविवाहित जोड़े प्रिय के माता पिता के साथ या उनके निकट रहते हैं। तलाक का अधिकार सिर्फ पुरुषों को है। जाति परिषदें अपने हित को बढ़ावा देती है और कानूनी कैसीनो का सहारा लेती है। ढोली हिंदू को ईसा मसीह का संदेश उस तरह से सुनाया जाता है जिसे वे समझते हैं। उन्हें यह देखना चाहिए कि ईसा राम या कृष्ण जैसे हिंदू भगवान का एक और अवतार नहीं है, बल्कि वह बाइबिल के एक सात्विक भगवान का अनोखा पुत्र है। ढोली को यह देखने की आदत है कि ईसाई धर्म के धार्मिक अनुष्ठान से वे सामने रहते हैं। ढोली वास्तव में कोई जाति समुदाय नहीं होता, किंतु गांव में ब्याह शादी और अन्य अवसरों पर ढोल बजाकर आजीविका कमाने वालों को ढोली कहा गया, जो राजस्थान की एक जाति है। राजस्थान में ढोल बजाने वाले ढोली हैं, मध्य प्रदेश में गंधर्व हैं, गुजरात में ढोल बजाने का कार्य हरिजन समाज का है, मुंबई में भी ढोल गर्भ जाति बजाती है। राजस्थान में ढोल बजाने वाले ढोली हैं, मध्य प्रदेश में जो ढोल बजाते हैं उनको गंधर्व कहा जाता है, गुजरात में ढोल बजाते हैं उनको हरिजन समाज कहा जाता है, मुंबई में जो ढोल बजाते हैं वो गरबा जाति होती है। ये राजस्थान में ढोल आदि बजाते थे। रामायण काल में गंधर्व शब्द का उल्लेख मिलता है, अर्थात ये पुरानी जाति हो सकती है जो वर्तमान में ढोल बजाती है। आगे आप फिर से एक तस्वीर इमेज के अंदर देख सकते हैं। एक अपनी कला का प्रदर्शन ढोली समाज जो है वो कर रही है। किस प्रकार ढोल जो है उसी जगह है और पुरुष जो है ये महिलाएं जो है बिल्कुल पीछे झुकी हुई है। तो ढोल बजाने का इनका ये जो अनोखा नजरिया है वो बहुत ही मन मोहक लेता है दोस्तों। पूरे शरीर में इनकी जो लचक होती है ढोल के साथ, जैसे जैसे ढोल की लचक होती है दोस्तों, इनकी शरीर की लचक भी दर्शनीय योग्य होती है। आप देखेंगे इमेज में तो बहुत मजा आएगा आपको इमेज देख के। ढोली समुदाय खुद को गंधर्व देव की संतान मानते हैं। राजा महाराजाओं के काल में युद्ध के दौरान रणबेरी बजाने वालों के तौर पर ये जाति अस्तित्व में आई और ढोल बजाने की वजह से इन्हें ढोली कहा जाने लगा।
और अब दोस्तों ये जो दमामी जाति है, ये जाति शूद्र क्षेत्रीय है जो कि तीन प्रकार से बनी होती है। प्रसन्नतापूर्वक इनका राज्य छीनकर जबरदस्ती बनाए हुए थे। कुछ आपती वंश इनमें मिले हुए हैं, किंतु अधिकांश खाम्पे इस समाज में वे हैं जिनको भिन्न भिन्न राजाओं ने अपने भाइयों में से तथा संभवित राजपूतों में से और रण कुशल नायक थे चुन चुन कर बनाई गई। ये समाज राजस्थान के क्षेत्र अनुसार कई नामों से पुकारी जाती है, वैसे नागरच्ची, राणा, बारोट और दमामी। पुरानी काल में इनको गढ़ में पोलपात व रणधवल का पद दिया जाता था। ये दोस्तों ढोली समाज है, इनका फोटो है जब ये अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए गांव गांव ढाणी ढाणी चलते फिरते इधर उधर अपने ढोल वाद्य यंत्र के साथ चलते रहते हैं। दोस्तों इनको आपस में कंपटीशन भी काफ़ी होता है। ढोल के जितने भी गुण होते हैं, जितने ढोल को कितने तरीके से बजाया जा सकता है, इनकी जो कला विशेष है वो भी अनोखी होती है। इस जाति का इतिहास भी सिवाय राजपूतों के संसार में कोई और नहीं जानता और न कोई धार्मिक पुस्तक में इनका उल्लेख मिलता है। इसका एकमात्र कारण यह है कि ये जाति प्राचीन नहीं बल्कि अप्राचीन है। ये नई न्यात अर्थात नवीन जाति कहलाती है, किंतु दुर्भाग्यवश राजपूतों की शुरुआत में ही विचलित नीति ने और द्वेषियों के विरोध ने इनका इतना गिराया कि आज आम जनता में घृणा पात्र हो गए हैं। इसी कारण इनका विशेष वृत्तांत लिखना अनिवार्य समझा गया। इस पुस्तक को अधोपांत पढ़ने पर दमामी जाति का इतिहास तो जानेंगे ही, किंतु साथ ही राजपूतों की नीति और इतिहास का भी यथावत बोध कर सकेंगे। पोलपात का शब्दार्थ पोलपात्र अर्थात दरवाजा, पोल का ठाव पात्र होता है, किंतु इस शब्द का अर्थ राजस्थान में अपने उस पूर्वज का है जिसके द्वारा इनका इतिहास जनता में विकसित होता रहा है। राजपूताना में क्षत्रियों का कोई ऐसा छोटे से छोटा भी ठिकाना नहीं है जहां पर दमामी कौम का एक तो घर नहीं हो और इन लोगों के गुजारे के लिए माफी की जमीन और राज्य में तथा प्रजा में लगाने नहीं हो। चारण जाति के ग्राम खास खास ठिकानों में ही है, जैसे भी स्पष्ट सिद्ध है कि राजपूत जाति के वास्तविक पोलपात दमामी ही हेडांगी राव डांगी जो कि वंशज ढोली कहलाए। राव डांगी जी के पास किसी प्रकार की भूमि नहीं थी। वह इसने डुमन या ढोली जाति की लड़की से शादी के तत्व संतान कहीं ढोली तो कहीं डांगी नाम से बसते हैं। राव डांगी जी के वंशज ढोली कहलाते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इनकी जो उत्पत्ति है वो राव डांगी से हुई है। जो राव डांगी थे उनके जो आगे जाके वंशज हुए वो ढोली समाज बना दोस्तों।
एक पुरुष महिला का युगल ढोल वाद्य यंत्र के साथ अपना फोटो है दोस्तों, और ये किसी कला के अंदर उत्सव में भाग लेते हुए अपना तस्वीर इमेज जो है वो शो किया है। जाति इतिहासवाद डॉक्टर दयाराम आलोक के मतानुसार ढांगी से ढोली जाति नहीं बनी, ढोली जाति तो अन्य जातियों की तरह पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही है। कहीं ढोली तो कहीं नागरासी पुकारा जाता था, क्योंकि ये लोग ढोल और नगाड़े के साथ गाने बजाने का काम करते थे। मगर डांगी ने किसी कारण वंश ढोली जाति की लड़की से शादी की थी, जिससे आगे का वंश राजपूत न रहकर ढोली वंश बन गया। वह डांगी के वंशज राजपूतों से अलग हो गए, मगर इनके रिश्ते नाते जाने अनजाने में जिन राजपूत या राजपूतों से निकली जातियों में हुए वहीं नक बन गई। जिस प्रकार डांगी के किसी वंशज ने सोनगरा या चौहानों की लड़की से शादी की तो उसकी संतानें मां की नख का प्रयोग हुआ और बाद में वहीं से उनकी नख या खांप शुरू हो गई। राजस्थान में जहां जहां राठौड़ राजपूत फैला वैसे वैसे ढोली जाति भी इनके आसपास आबाद होती गई, जो सिलसिला आज तक कायम है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, आगे वाला इमेज है ढोली समाज का। एक ग्रुप फोटो जो है इस वीडियो में आपके सामने शो किया है, ताकि आप अच्छी तरह से समझ पाए कि ढोली जो समाज है उसका इंडिया विशेष में क्या योगदान है और किस प्रकार ये अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए गांव-गांव, ढाणी ढाणी, शहर शहर, एक जगह से दूसरी जगह चलता फिरता घूमता हुआ आपको गलियों में नजर जरूर आएगा। तो ये सब कल्चरल फोटो इसमें लास्ट में आपके सामने रखे हैं, ताकि ढोली समाज जो आज जिन दयनीय स्थिति के अंदर है उसके बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकें। दोस्तों आज का जो वीडियो था हमारा इसी मोटो के साथ था कि ढोली जो समाज है किस प्रकार इनकी उत्पत्ति हुई और इतिहास में इनका किस प्रकार योगदान रहता है, कम रहता है, ज़्यादा रहता है, और किस प्रकार इन जातियों को दबाने की कोशिश हुई, ये इन मुद्दों पर भी हम आपके सामने इस वीडियो में डिस्कस किया। आप सभी दोस्तों का इस यूट्यूब परिवार को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। लगातार इसी प्रकार का सहयोग आप सदा इस यूट्यूब परिवार के लिए बनाए रखेंगे। दोस्तों अगर नए दोस्त जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल के प्रेस को जरूर नोट कर लें, और पुराने दोस्त हैं तो आप तो इस यूट्यूब परिवार के सदस्य हैं, आपका फर्ज तो आपको पता ही है। वीडियो को शेयर करें ताकि सभी तक ये मैसेज जो है वो पहुंचता रहे। दोस्तों धन्यवाद। दोस्तों आप अपने दोस्त को इजाज़त दें, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।